नमस्कार प्यारे छात्रों आज हम घनशाम अगरवाल लिखीत वाहरे हमदर्द इस पाठ के बारे में जानकर लेने वाले हैं लेककने हमदर्दि भी किस प्रकार से पेडादाई बन जाती है इसके बारे में रोचक धंग से इस पाठ में अव्यक्त किया है हम जानते हैं छात्रों कि हम जब कभी किसी के इसा दुरगटना हो जाती है कोई बिमार पढ़ जाता है तो वह अस्पताल में भरती हो जाता है और उस मरीज को मिलने के लिए जब हम जाते है तब उसे अनंद होता है ऐसी बात नहीं है कभी-कभी वह हमदर्दी पीडा में भी बदल जाती है कभी-कभी अस्पताल में डाक्टर हो या नर्सेस हो वो परिशान हो जाती है और कभी-कभी हम एक बार नहीं जाते है बार-बार जाते है और मरीज को परिशान करते है मुरिच को मिलने के लिए जाते समय हम कभी कभी एक, दो, तीन, चार, ऐसे पाच्छे या दस बारा लोग मिलने के लिए जाते है तब वो हस्पताल के सारे लोग परेशान हो जाते है ऐसे ही लेखक के बारे में भी दुरगटना हो जाती है वे अस्पताल में भरती हो जाते हैं और इस दुरगटना को उन्होंने अभ्यक्त किया है तो छातरों चलिए घनशाम अगरवाल लिखित वहारे हमदर्द इस पार्ट के बारे में हम जानकरी लेते हैं